जय हिंद दोस्तों, कैसे हैं आप लोग। स्वागत करता हूं आपके अपने ही भाई के YouTube channel PREDICTION RAJA में। दोस्तों अभी हम बात करेंगे यूपी योद्धा वर्सेस हरियाणा स्टीलर्स के बीच में खेला जाएगा प्रो कबड्डी लीग आज के शाम का पहला मुकाबला, उसको लेकर डिटेल्स में बात कर लेंगे। मैं आपको बता दूं, हम वीडियो में एक भी जो है dream11 को लेकर बातें नहीं करेंगे कुछ भी चीज़ें, क्योंकि वहां पे आप लोग को पता ही होगा रिसेंटली क्या चल रहा है। जैसे ही आप उनका स्क्रीनशॉट या फिर उनके आप मान के चलो एप्लीकेशन में जाके कुछ दिखाओगे, आपके स्ट्राइक आने के चांसेस बढ़ जाएंगे। इस बात को याद रखिएगा। इसी वजह से मैंने जो है यहाँ पे विजन 11 पे आप लोगों को समझाऊंगा सारा डिटेल्स में, और विजन 11 का ही टीम आपको सभी एप्लीकेशन पे लेके चलने हैं। लेकिन आपको इससे पहले एक काम जरूर कर लेने होंगे कि टेलीग्राम से ज्वाइन। रीज़न क्या है कि जो भी फर्दर अपडेट्स आएंगे, जो भी चेंजेस होंगे, वो आपको सिर्फ और सिर्फ मेरा टेलीग्राम पे मालूम चलेगा। तो टेलीग्राम पे जुड़ने के लिए आपको क्या करना है, आप कुछ ये काम कीजिए टेलीग्राम पे ज्वाइन होने के लिए। दोस्तों अभी जो आप वीडियो को देख रहे हो उसको थोड़ा सा स्क्रॉल कीजिएगा। स्क्रॉल करने के बाद आपको यहाँ पे दिखेंगे कमेंट वाले सेक्शन, इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा। कमेंट में जैसे ही आप जाइएगा आपको सबसे पहला कमेंट में दिख जाएगा, सभी वीडियो में दोस्तों आपको दिखेंगे सबसे पहला कमेंट, वहां पर दिखेंगे आपको टेलीग्राम चैनल का लिंक। यहाँ पर दो लिंक दिखेंगे, ये आपको दिखेगा अपना मेन चैनल जहां पे तकरीबन अभी नब्बे हज़ार सब्सक्राइबर के आसपास है। इसमें थोड़ा बहुत आपको अब कम या ज़्यादा दिख सकता है। रीज़न क्या है कि अभी यहाँ पे हम ज़्यादा कुछ डाल नहीं रहे हैं, और ये हमारा बैकअप चैनल है। तो दोनों चैनल पे आप लोगों को ज्वाइन हो जाने हैं। जो भी फर्दर अपडेट्स आएंगे वो आपको किसी न किसी चैनल पे जरूर आते नजर आ जाएंगे, तो इसलिए आपको दोनों चैनल से ज्वाइन हो जाने हैं। और आपको ये टेलीग्राम चैनल का लिंक जब आप इसके ऊपर क्लिक कीजिएगा तो आपको डिस्क्रिप्शन में भी देखने को मिल जाएगा, तो आप लोग जरूर जाइएगा डिस्क्रिप्शन में, यहाँ भी देखिएगा सबसे टॉप में आपको दिख जाएगा मेरा टेलीग्राम चैनल का लिंक। तो जहाँ तहाँ से आप लोग टेलीग्राम चैनल पर ज्वाइन हो जाइए। और साथ में भाई साहब आप लोग वीडियो को स्टार्ट कीजिए एक लाइक के साथ, और अगर आपने अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया तो चैनल को सब्सक्राइब करके भी रख लीजिए। अब हम बात कर लेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके। तो भाई देखो सिंपल सी बातें हैं, हमारा कल तीन का तीन कबड्डी क्लीन स्वीप गया। अगर आपको मालूम करना हो तो आइए चलते हैं टेलीग्राम पे, देखते हैं कल के मैच का रिजल्ट। तो मैंने अपने बैकअप चैनल पे सारे रिजल्ट डाल दिए हैं। यहाँ पे dream11 का जो है कुछ भी देना बहुत टफ हो जाता है, इसलिए दोस्तों मैं वहाँ पे मतलब बैकअप चैनल पे या किसी भी चैनल पे dream11 का कुछ भी नहीं डालता हूँ। तो आप लोग जब यहाँ पर आइएगा तो देखिएगा कल के हमारे तीनों का तीनों कबड्डी क्लीन स्वीप गए हुए थे, वो भी दोस्तों एक छोटा मोटा क्लीन स्वीप नहीं, बहुत मेगा क्लीन स्वीप गया हुआ था। जिस भी ऐप पे आप जाकर देख लोगे। ये दोस्तों देखिए जयपुर वाला मैच में हमने जो है यहाँ पे भी फेंटी गाड़ दिए थे, और वो दोस्तों अर्जुन देसवाल कैप्टन और मंजीत वीसी वाला हमारा जो प्लेयर था वो बहुत ही बड़ा काम किया, अजिंक्य पवार भी हमारा काम किया। फिर यहाँ पे देखिएगा फजल the boss अतरत अली को हमने कैप्टन किया और उसने क्या प्रदर्शन किया था दोस्तों, वन साइडेड हमको जितवाया हुआ था। और पहले मैच का भी रिजल्ट देखिएगा तो आप लोग यहाँ पे मुंबई वर्सेस तेलुगु वाला तो क्लीन स्वीप गया ही था दोस्तों। सभी एप्लीकेशन पे स्पेशली मेरा इन्वेस्टमेंट स्पोर्ट्सी प्लस विजन पे ज़्यादा होता है। और पहला मैच का भी रिजल्ट देखिएगा तो काबिल तारीफ रहा था हमारा, हमारा बेंगलुरु वर्सेस पुनेरी पलटन के बीच में भी हमने अच्छा खासा विन किया हुआ था। तो ओवरऑल हमने कल का तीनों का तीनों मैच विन किया हुआ है। यही हमारा बैकअप चैनल और मेन चैनल भी आप लोग को एक बार दिखा देते हैं। ये हमारा मेन चैनल है दोस्तों, तो आप लोग को दोनों जगह पे जाके ज्वाइन हो जाने हैं। अब आइए मैच को लेके समझते हैं। तो सबसे पहले हम बात करेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके। तो अगर देखिएगा डिफेंडर, तो डिफेंडर आपको दिखेंगे यहाँ पे तीन डिफेंडर बेहतरीन। पहले तो आपको दिखेंगे यहाँ पे लेफ्ट कवर पे जयदीप, दूसरे आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर पे कौन भाई साहब, राइट कॉर्नर पे आपको दिखने वाले सुरेंद्र नारा, और राइट कवर भी मुझे ठीक ठाक लगते हैं मोहित, उन्होंने रिसेंटली अच्छा खेला है। यूपी की तरफ आप ध्यान दोगे तो आपको दिख जाएंगे यहाँ पे सबसे बेहतरीन रेडिंग का जो दो मेन रेडर हैं सुरेंद्र गिल और प्रदीप नरवाल, दोनों बेहतरीन खेल रहे हैं। इसके अलावा आपको यहाँ से देखने को मिल जाएंगे एक तो थर्ड रेडर के तौर पर श्रीकांत यादव दिखते हैं, लेकिन उसका यूज़ बहुत ही कम होता है, ठीक है। उसके बाद अगर हम बात करेंगे तो इनका डिफेंडर हैवी टीम दिख जाएगा। रीजन आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर पे आपको दिख जाएंगे सुमित, उसके बाद आपको राइट कवर पे दिख जाएंगे आशु सिंह, फिर आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे नितेश, लेफ्ट कवर इनका वीक है। तो आप ये ढूंढो कि सामने लेफ्ट रेडर कौन रहने वाले हैं, तो विकास कंडोला इधर से रहेंगे लेफ्ट रेडर के तौर पर। तो मुझे उनसे आज के मैच में कुछ ज़्यादा ही उम्मीद जग रहा है। अब बात कर लेंगे विनिंग परसेंटेज को लेके। तो देखिए सिंपल सी फार्मूला, यूपी के चांसेस यहाँ पे थोड़े से ज़्यादा रहेंगे, इसके विनिंग चांसेस तकरीबन 60% के आसपास हैं। और अगर हरियाणा को लेकर बात कर लें तो इसके विनिंग चांसेस मुझे 40% के आसपास इस मैच में नजर आ रहा है। आइए बात करते हैं लास्ट मैच में दोनों टीम कैसे खेल के आ रही है और पॉइंट्स टेबल पे दोनों टीम का पोजीशन फिलहाल क्या है। अगर बात कर लेंगे पॉइंट्स टेबल में पोजीशन को लेकर तो आपको दिख जाएंगे यहाँ पे यूपी योद्धा नंबर चार पे बारह में से पांच मैच विन किए हैं। वहीं अगर हम बात कर लेंगे हरियाणा स्टीलर्स को लेकर तो ये दिखेंगे नंबर नौ पे पाँच बारह में से पांच मैच ये भी विन किए हैं, लेकिन इनका लॉस ज़्यादा है और यहाँ पे यूपी टाई ज़्यादा किए हैं और साथ में इनका जो पॉइंट्स का मार्जिन होता है वो भी सात पॉइंट से कम मार्जिन से ये ज़्यादा मैच नहीं आ रहे हैं, इस वजह से इनको पॉइंट्स में भी स्लाइट एज मिला है। बात करेंगे हरियाणा स्टीलर्स का लास्ट मैच को लेके तो तो हरियाणा का लास्ट मैच में देखिएगा तो आपको यहाँ पे देखने को मिल जाएगा हरियाणा ने लास्ट मैच में दबंग दिल्ली को फेंटी लगाई थी। वहाँ पे याद रखिएगा दबंग दिल्ली की तरफ से नवीन कुमार नहीं खेल रहे थे, मीन्स नवीन एक्सप्रेस। बात करेंगे रेडिंग में विकास कंडोला नौ रेड टच चार बोनस लिए हुए थे, बिना चार रेड टच तीन बोनस लिए हुए थे, आशीष दो रेड टच एक टैकल एक बोनस लिए थे, सुरेंद्र नारा तीन टैकल, जयदीप दो टैकल लिए हुए थे, बाकी रवि कुमार एक और मोहित ने भी एक टैकल किया हुआ था। अगर वहीं हम बात कर लेंगे यूपी योद्धा को लेके तो यूपी योद्धा का लास्ट मैच में बंगाल बंगाल वॉरियर्स के साथ हुआ था, जहां पे यूपी योद्धा ने बहुत बड़ी फैंटी दी थी। प्रदीप नरवाल नौ रेड टच, सुरेंद्र गिल तीन रेड टच छह बोनस, सुमित चार टैकल, नितेश तीन टैकल, आशु सिंह दो टैकल, श्रीकांत यादव दो रेड टच और यहाँ पे दिखेगा गौरव कुमार एक टैकल, शुभम कुमार एक टैकल। शुभम इंपॉर्टेंट हो सकते हैं, रीजन आपको जब मैच पे मैं लेके जाऊंगा और समझाऊंगा तो आपको मालूम चल जाएगा। आइए देखते हैं दोनों टीम का स्टार्टिंग सेवन क्या रह सकता है इस मैच में। तो अगर हम बात कर लेंगे यहाँ पे हरियाणा के स्टार्टिंग सेवन तो आपको दिखेंगे मोस्ट प्रोबेबली विकास कंडोला दिख जाएंगे। इसके अलावा आपको दिखने वाले हैं यहाँ पे, पहले देख लेते हैं हम लोग स्टार्टिंग सेवन किसका, यूपी का। तो यूपी में दिख जाएंगे आप लोग को एस गिल, फिर आपको दिखने वाले हैं रेडिंग में प्रदीप नरवाल। बात कर लेंगे यहाँ पे अगर हम ऑलराउंडर सेक्शन से तो आपको दिखने वाले हैं यहाँ पे श्रीकांत यादव, शुभम कुमार, डिफेंडर में बात कर लेंगे तो आपको दिखने वाले हैं, नीचे से आ जाइए आशु सिंह, नितेश कुमार और सुमित आपको दिखने वाले हैं इस सेक्शन में, ठीक है। बात करेंगे हरियाणा की तरफ से तो आपको दिखेंगे रेडिंग सेक्शन में, एक तो क्रेडिट हाई ही करके करते चलते हैं। रेडिंग में दिखेंगे आपको विकास कंडोला, मीतू महेंद्र देखना पड़ेगा खेलते हैं कि नहीं खेलते हैं। तो मुझे लगता है कि ये अगर फिट हो गए होंगे तो आपको स्टार्टिंग सेवन में जरूर दिखेंगे और दिख जाएंगे तो ठीक ठाक आपके लिए पिक रह सकते हैं। इसके अलावा अगर मीतू खेलते हैं तो टीम विनय को नहीं स्टार्टिंग सेवन में जगह देगी। फिर आपको दिखने वाले हैं यहाँ से मोहित, वैसे फोटो थोड़ा सा अजीब लगा देते हैं ये लोग, नहीं। उसके अलावा हम बात कर लेंगे नीचे आपको दिखने वाले हैं कोई, यहाँ से दिखेंगे तो आर गुलिया हो सकता है सब्स्टिट्यूट में आपको खेलते नजर आ जाए। डिफेंडर में बात कर लेंगे जयदीप कुलदीप, सुरेंद्र नारा, रवि कुमार और यहाँ पे कोई खास खेलते आपको नजर नहीं आने वाले हैं। अब आइए हम बात करते हैं कौन से जो प्लेयर हैं वो किसके पास जाएंगे और किसके टैकल पॉइंट ज़्यादा आज के मैच में आ सकते हैं। सबसे पहले हम बात कर लेंगे रेडिंग सेक्शन में किसको लेके, हरियाणा स्टीलर्स को लेके। इस सेक्शन को जो भी ध्यान से देख लीजिएगा उसके लिए समझो इस मैच में जीएल मिनी जीएल आराम से आते हुए नजर आ जाएगा आपको। बस आपको वीडियो में एक सपोर्ट दिखाना है दोस्तों, लाइक और सब्सक्राइब करके कर दिए ना। आइए बात करते हैं, नहीं किए अरे मेरे भाई कर दो छोटा सा काम, ठीक है। यहाँ पर हम बात कर लेंगे जो इनके मेन रेडर आने वाले हरियाणा के, वो दिखेंगे विकास कंडोला, वो दिखेंगे आपको लेफ्ट से रेडिंग करते हुए, जिनका सीधा सामना सबसे पहले होगा नितेश कुमार के साथ, जो कि आपको दिखेंगे लेफ्ट कॉर्नर पे। दूसरा सामना होगा इनका शुभम कुमार के साथ, जो कि मुझे लगता है कि कमजोर कड़ी हो सकता है पटना का, मीन्स पटना मीन्स यूपी का। यहाँ से दोस्तों विकास कंडोला ठीक ठाक पॉइंट निकाल सकते हैं। तीसरा इनका सामना होगा आपको दिखेंगे राइट कॉर्नर पे सुमित के साथ, तो इनका लेफ्ट कॉर्नर जो है यूपी का वो मजबूत है और राइट कॉर्नर मजबूत है, इसलिए मुझे लगता है कि जो भी विकास कंडोला पॉइंट्स निकाल के आएंगे वो निकाल के लेके आएंगे यहीं से, मीन्स राइट लेफ्ट कवर से, ठीक है। अब हम बात कर लेते हैं इनके सेकंड जो रेडर होंगे। यहाँ पे सेकंड रेडर मीतू खेलते हैं, तो मीतू आपको दिखेंगे राइट से रेडिंग करते हुए। उनका सामना सबसे पहले होगा सुमित के साथ, जो कि आपको दिखने वाले हैं राइट कॉर्नर पे। दूसरा इनका सामना होगा यहाँ पे राइट कवर पे दिखेंगे कौन भाई साहब, दिखेंगे आशु सिंह, ये भी बेहतरीन खेल रहे हैं। तीसरा इनका सामना होगा नितेश से, तो आप ये समझो नितेश और सुमित आपके लिए मस्ट पिक बनते जा रहे हैं। इसके बाद अगर हम बात कर लेंगे हरियाणा की तरफ से जो पिछले मैच में रेडर खेले हुए थे विनय, वो भी रेड से रेडिंग करते हैं, उनका भी सेम सामना होगा, पहले सुमित, उसके बाद यहाँ पे आपको दिख जाएंगे आंसू, फिर दिख जाएंगे आपको नितेश कुमार। अगर यहाँ पे आशीष खेलते हैं, एक और जो इनके पास रेडर, रेडर हैं वो भी रेड रेडिंग करते हैं, उनके पास भी सेम सिनेरियो होगा। टीम चाहेगी शुभम को टारगेट करने का, तो हो सकता है टीम रोहित गुलिया को आपको इस मैच में बैक करते नजर आ जाए, जो कि लेफ्ट रेडर है। और यहाँ पे दिख जाएंगे लेफ्ट कवर आपको काफी कमजोर किसका, यूपी का। तो मुझे लगता है कि दोनों लेफ्ट रेडर को आज जो है हरियाणा के कोच राकेश कुमार मौका दे सकते हैं। अब आइए हम बात कर लेते हैं यूपी के रेडर को लेके। तो यूपी के जो मेन रेडर होंगे वो होंगे मेरे हिसाब से प्रदीप नरवाल, ठीक है। अगर इनका दिन सही रहता है तो ये मेन रेडर होंगे, ये होंगे तो ये आपको लेफ्ट से दिखेंगे रेडिंग करते हुए, जिनका पहला सामना होगा रवि कुमार के साथ, जो कि एक कमजोर कड़ी है किसका भाई सब, हरियाणा का। नो डाउट रवि का एंकल होल्ड बहुत ही बेहतरीन है, बेहतरीन प्लेयर है, स्टैट्स इनका अच्छा है, डोमेस्टिक में भी इन्होंने अच्छा खेला है, लेकिन प्रदीप के सामने शायद ये विफल हो जाए। और लेकिन एक बात और, यहाँ पे लेफ्ट कवर जो दिखेगा वो भाई सब दिखेगा जयदीप, जो कि अपने आप में जैसा नाम है जयदीप उसी तरह का काम करते हैं। इनसे मुझे हमेशा बहुत ज़्यादा उम्मीद रहता है, तो लगता है आज जयदीप आपके लिए एक बेहतरीन पिक हो जाएंगे। रीजन, यूपी के पास दो लेफ्ट रेडर हैं, अगर दोनों ठीक ठाक रेडिंग करते हैं प्रदीप नरवाल, श्रीकांत यादव, तो आपको जयदीप ठीक ठाक पॉइंट लेते आज से नजर आ सकते हैं। इसके अलावा हम बात कर लेंगे इनके जो दूसरे रेडर होंगे वो होंगे एस गिल। उनका पहले सामना होगा सुरेंद्र नाडा के साथ, जिस उसके बाद सामना होगा, देखिए यहाँ पे मैंने प्रदीप को लेकर आपको जो बोला ना, यहाँ इनका जो है सामने से जो राइट कॉर्नर आएंगे वो भी सुरेंद्र नाडा कमजोरी का नहीं है, इस बात को ध्यान रखिएगा। मीन्स यहाँ आपको दिख जाएंगे कवर और कॉर्नर दोनों स्ट्रांग, ठीक है। सुरेंद्र गिल का पहला सामना होगा यहाँ पे सुरेंद्र नाडा के साथ, दूसरा इनका सामना रहने वाला है मोहित के साथ, तीसरा सामना रहने वाला है इनका किसके साथ, रवि कुमार के साथ। तो मुझे लगता है आज के मैच में सुरेंद्र गिल आपके लिए अच्छे खासे पिक हो सकते हैं, अगर सुरेंद्र नाडा को इन्होंने आराम से झेल लिया तो। इसके बाद मैंने श्रीकांत यादव को लेकर केस आपको बता ही दिए। अब आइए फटाफट हम बात कर लेते हैं हमारा विजन इलेवन टीम क्या बनेगा। जो विजन का टीम बनेगा वही दोस्तों स्पोर्ट्स सी, रियल इलेवन भी, माई फाइव इलेवन, दुनिया के तमाम इलेवन जहाँ भी खेलते हो उसी टीम के साथ आपको खेलने हैं। बात करेंगे रेडिंग में, तो मैंने एस गिल और विकास कंडोला को ट्राई किया हुआ है। प्रदीप नरवाल को आप जरूर ट्राई कर सकते हो, आप अगर चाहो थोड़ा सा अपनी टीम में कुछ अलग करना तो प्रदीप नरवाल के साथ जा सकते हो। मेरे लिए फिलहाल प्रदीप नरवाल का दरवाज़ा जो है वो बंद हो चुका है, बट नो डाउट ये सबसे बेहतरीन रेडर में से एक बन जाते हैं अपने दिन। बात करेंगे डिफेंडर में, तो डिफेंडर से पहले ऑलराउंडर से हम बात करें तो मोहित को मैंने पिक किया। आप चाहो तो बहुत बड़े डिफरेंशियल कॉल यहाँ पे शुभम कुमार को ले सकते हो, क्योंकि मुझे लगता है कि यहाँ पे विकास कंडोला तकरीबन जो है सिक्सटी परसेंट के आसपास रेडिंग करेंगे, उनको टैकल करने का चांस शुभम के पास अच्छा खासा हो सकता है। फिलहाल मैंने मोहित को जगह दिया हुआ है। उसके अलावा डिफेंडर में जयदीप कुलदीप, सुरेंद्र नारा, सुमित और नितेश कुमार, मैंने सभी चारों को लिया हुआ है। आप चाहो तो नितेश के जगह पे प्रदीप नरवाल को ट्राई कर सकते हो, लेकिन विकास कंडोला सामने जो है वो मेन लेफ्ट रेडर हैं, तो उसको मैंने ध्यान रखते हुए नितेश कुमार को अपनी टीम में जगह दिया हुआ है। अब बात करेंगे टीम प्रीव्यू को लेकर, तो मैंने जयदीप कुलदीप को लिया हुआ है, फिर मैंने डिफेंडर में लिया है सुरेंद्र नारा, सुमित, नितेश कुमार को। ऑलराउंडर से मैंने लिया मोहित को, उसके अलावा रेडिंग में लिए एस गिल और विकास कंडोला को। कैप्टन वीसी को लेकर बात करूँ तो यहाँ पर आपको दिख जाएंगे ये चारों डिफेंडर आपके लिए अच्छे कैप्टन वीसी के प्लेयर बन सकते हैं और ये दो दोनों आपके लिए अच्छे कैप्टन वीसी के प्लेयर बन सकते हैं इस मैच में। जब मैंने प्रदीप नरवाल को नहीं लिया हुआ है तो मैं हमेशा चाहूंगा कि जयदीप कुलदीप बेहतर खेल दिखाए, इस वजह से मैंने वीसी अपना जयदीप कुलदीप को दिया हुआ है और यहाँ से कैप्टनसी फिलहाल विकास कंडोला को दिया हुआ है। लास्ट मैच में वैसा आपको याद होगा सभी का कैप्टन थे सुरजीत सिंह और वीसी थे सागर, और हमारा कैप्टन कौन थे, अर्जुन देसवाल, और वीसी थे हमारा, हमारे टीम में सबसे बेहतरीन जो वीसी का काम किए थे वो मंजीत किए थे। उसके अलावा अजिंक्य पवार किसी के पास नहीं था, हमने उसको भी ट्राई किया था और बेहतरीन क्लीन स्वीप किए हुए थे। अगर आपने भी किया हुआ था तो कमेंट सेक्शन में जाकर अपना प्यार जरूर दिखाइएगा। और मैं आपको बता दूं, आप लोग जाइए exchange22 पे बाई सेल मल्टीबैगर पिक्स आराम से कीजिए दोस्तों, आपको मैंने सारे स्टैट्स बता दिए हैं। अब आइए थोड़ा सा देख लेते हैं कुबेरा का डीओ पिक्स हम क्या करेंगे इस मैच में। अभी तक दोस्तों कुबेरा पे डीओ पिक्स आया नहीं है, जैसे ही आएगा मैं आप लोग को टेलीग्राम पे बता भी दूंगा। बाकी आप लोग खुद से भी यहाँ पे डीओ पिक्स कर सकते हो।
उम्मीद करते हैं ये छोटा सा वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा। अगर दोस्तों वीडियो अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब दबा के कीजिए। अभी सारे एक्सपर्ट के लिए दोस्तों बुरा फेज है, कब किसके जो है चैनल पे स्ट्राइक्स आ जाए, dream11 किसको स्ट्राइक दे दे, ये कहना बहुत ही टफ है। तो मैं अभी यही बोलूँगा कि आप जिस भी एक्सपर्ट को फॉलो करते हो, जिस भी एक्सपर्ट को, मैं ये नहीं कहता कि मुझे ही फॉलो करो, आप जिसको भी करते हो अगर आपको लगता है कि वो जेन्युइन है तो उसको जरूर आप लोग इस बुरे फेज में सपोर्ट कीजिए, ठीक है। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय, एंजॉय कीजिए, अच्छा खासा विन कीजिए।